आज जिस नॉवल के बारे में बताने जा रही हूं उसका नाम है UNDELIVERED LETTERS, जिसे लिखा है J. Alchem ने। इस नॉवल का ब्लर्ब पढ़कर ही इंटरेस्ट आ गया बुक में, आप भी सुनिए। Aron, a postman with Morioson Postal Service, found an abandoned bag. It had few letters that were supposed to be delivered 20 years ago. He had a choice, either to deliver them now or abandon them forever. He chooses former. What were these letters all about? Who wrote them? Who are the recipients? Do these letters still carry a value after 20 years? ये कहानी वैसे तो एरन नाम के एक postman के बारे में है जिसकी खुद की एक कहानी चल रही है, पर इस कहानी के अंदर और भी कई कहानियां शामिल हैं। कुछ अलग-अलग पात्रों की कहानियां। ये वही पात्र हैं जिन्हें ये UNDELIVERED LETTERS मिलने वाले हैं। फिर बुक के आखिरी भाग में जब इन सभी पात्रों को 20 साल बाद वो चिट्ठियां मिलती हैं, तब क्या बीतती है उन सब पर, इन सब घटनाओं के ऊपर है ये कहानी। ये कहानी घटती है अमेरिका के एक छोटे से शहर मॉरियोसन में, जहां का एक postman कुछ चिट्ठियां बांटना भूल जाता है जिन्हें वो अब सही लोगों तक पहुंचाने की ठानता है पूरे 20 साल बाद। मार्च 2013 मॉरियोसन शहर के एक दिन से कहानी शुरू होती है जब एरन और सारा अपना सारा सामान पैक कर रहे होते हैं, क्योंकि एरन, जो कि Morioson Postal Service में एक postman है, उसका ट्रांसफर हो गया है। वो पिछले 24 सालों से इसी शहर में अपनी सर्विसेज दे रहा था। एरन के पिता भी एक postman थे और उन्हें खुशियां बांटते देख एरन की भी बचपन से ही postman बनने की ही इच्छा थी। सारा उसकी पत्नी, वो भी उसे यहीं अपनी ड्यूटी के दौरान ही मिली थी। एरन और सारा दोनों ये शहर छोड़ना नहीं चाहते थे, पर पोस्टल डिपार्टमेंट की मजबूरी थी तो उसे कैमरॉम भेजा जा रहा था। Friends, कहानी बीच-बीच में फ्लैशबैक में चली जाती है कि एरन और सारा की मुलाकात, फिर दोस्ती जो धीरे-धीरे प्यार में बदल गया, ये सब कैसे हुआ। सामान समेटते वक्त सारा को एरन द्वारा बनाए गए कुछ स्केचेस और एक थैला मिला जिसके अंदर कुछ कागजात और कुछ चिट्ठियां थी। एरन हैरान हो गया उन्हें देखकर कि इतनी बड़ी गलती उससे कैसे हो गई। ये सारी चिट्ठियां 20 साल पहले की थी। एरन का दिल बैठ जाता है। सारा उसे हिम्मत देती है और वो सारी चिट्ठियां अब बांटने को बोलती है। सारा के पिता भी काफी समय से लौटे नहीं थे, पर वो फिर भी उन्हें चिट्ठियां लिखती थी। पर उसके पास क्योंकि कोई पता नहीं होता था तो वो उन चिट्ठियों को बोतलों में डालकर पानी में बहा देती थी, पर उसे उम्मीद थी कि कभी तो वो लौटेंगे।
Friends, यहाँ पर एक छोटी सी घटना और बताना चाहूंगी ताकि कहानी और किरदार और अच्छे से समझ में आए। एरन के पिता का चिट्ठियां बांटते वक्त एक्सीडेंट हो गया था और उस एक्सीडेंट में उनका पैर चला गया, पर उस वक्त भी उन्हें उन चिट्ठियों की ही चिंता थी। खून से सनी और कार के पहिए से कुचली हुई उन चिट्ठियों को एरन ने अगले हफ्ते डिलीवर किया। उसके पिता को उस पर बहुत गर्व हुआ, पर तो भी एक चिट्ठी ऐसी थी जिसको एरन डिलीवर नहीं कर पाया क्योंकि उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब थी। पर यह बात उसने अपने पिता से छिपा ली ताकि वो जिंदगी भर उस चिट्ठी की चिंता ना करते रहे। एरन को इस बात का बहुत दुख था कि उसने अपने पिता से झूठ कहा, पर इस घटना से उसे अपना काम और ज्यादा ईमानदारी से करने की प्रेरणा मिलती थी। हाँ, तो अब वापस किताब पर लौटते हैं। अब इसमें एक एक करके पांच कहानियां बताई गई हैं, पांच अलग-अलग पात्रों की। ये वही लोग हैं जिन्हें 20 साल पहले ये चिट्ठियां मिलने वाली थी, जो कि एरन बांटना भूल गया था। पहली कहानी कैथी नामक एक महिला की है जो कि अपनी बेटी कारा को बहुत प्यार करती है। कैथी का पति एडम एक पर्वतारोही है और एक हाइक के दौरान वो जो गया तो कभी लौटा ही नहीं। कैथी कारा को जो कहानियां बताती थी अपने और एडम के बारे में, उनमें वो 3 बार एडम को वापस लाई ताकि कारा को ये विश्वास रहे कि एक दिन उसके पिता लौटेंगे। पर वो तो पहली बार जो गए थे उसके बाद ही कभी नहीं लौटे। दूसरी कहानी एक अमीलिया नाम की बच्ची की है जो कि बुलिंग का शिकार होती है अपने विकृत चेहरे की वजह से। वो काफी कुंठाओं का शिकार थी, पर उसकी मां के लिए वो हमेशा सुंदर थी। वो कहती थी, Some people are beautiful in a different way and to find beauty in them people need to change how they look at them. Amelia को अपने चेहरे से नफरत थी। उसे स्कूल में बहुत तंग किया जाता था। एक दिन उसने अपना पूरा चेहरा वॉशरूम में जाकर नोच लिया। इस घटना के बाद उसमें खुद को अपनाने का साहस आया। वो मजबूत हुई। उसे एक ईथन नाम का लड़का पसंद था, पर उस वॉशरूम वाली घटना के पहले तक वो भी उसे चिढ़ाया करता था। बाद में उसने अमीलिया से दोस्ती करने की काफी कोशिशें करी, पर अमीलिया ने अब अपना मन कठोर कर लिया था। कुछ दिनों बाद अमीलिया की मां को पता चला कि वो हर हफ्ते रात को बाहर निकलती है और जिस भी किसी को सहारे की जरूरत है, दो मीठे बोल सुनने की जरूरत है, उसके नाम एक चिट्ठी पोस्ट करती है। उसकी मां को उस पर बहुत गर्व हुआ। ऐसे ही समय बीतता रहा। फिर एक दिन जब एमिलिया 23 वर्ष की थी, उसकी मां चल बसी। वो एमिलिया के लिए एक चिट्ठी छोड़ गई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि एमिलिया को उन्होंने, मतलब अमांडा और उसके पति गैविन ने अडॉप्ट किया था और वो उनके लिए दुनिया की सबसे सुंदर नेमत थी। तीसरी कहानी सैली नाम की एक लड़की की थी जो कि अपने माँ बाप की टूटी शादी की वजह से डिस्टर्ब थी। नई माँ आई पर सैली पर कोई ध्यान नहीं दिया गया, उल्टा उसे बोर्डिंग स्कूल भेज दिया गया।
वहां उसकी दोस्ती नोरान नाम की एक लड़की से हुई और उसकी हंसी धीरे धीरे लौट आई, पर एक टीचर की उस पर बुरी नजर पड़ गई और वो वहां से घर भाग आई। उसकी घर पर ही होम स्कूलिंग शुरू करवाई गई, पर जब उस टीचर ने भी उसके साथ वही सब करना चाहा तब उसने खुद के सीने में चाकू घोंप लिया। चौथी कहानी थी सैमुअल नाम के एक आदमी की, जिसे अपनी बीवी की हत्या करने के लिए उम्र कैद की सजा मिल रही थी। वो फैसला सुनने के बाद कटघरे में खड़े खड़े ही पागलों की तरह हंसने लगता है। उसकी सजा से पहले उसे ठीक होने के लिए मेंटल असाइलम भेज दिया जाता है। असल में सैमुअल की पत्नी एलिजाबेथ के पिता इस शादी के सख्त खिलाफ थे। एलिजाबेथ की खाना पकाते वक्त जलने से मौत हुई थी, पर उसके पिता ने झूठ और पैसे का सहारा लेकर सैमुअल को ही हत्यारा ठहरा दिया था। पांचवी कहानी थी एक शहर की जहां से लगातार किताबें चोरी हो रही थी। थक कर शहरवासियों ने कार्ल नाम के एक डिटेक्टिव को हायर किया, जो कि चोर तक पहुंच भी गया। चोर एक बारह साल का लड़का लेनिट था। वो अपने पिता की मौत का बदला ले रहा था। उसके पिता एक लेखक थे, पर उन्हें सफलता नहीं मिल रही थी। फिर एक दिन जब उन्होंने अपनी लिखी हुई किताब किसी और के नाम से छपी हुई देखी, उस दिन उन्होंने आत्महत्या कर ली। ये क्रोध लेनिट के मन में भर गया था और वो उस शहर की सारी किताबें बर्बाद कर देना चाहता था। कार्ल लेनिट को पकड़वा भी सकता था, पर इसके बजाय उसने लेनिट को समझाया, सही तरीका सिखलाया अपने क्रोध को दिशा देने का। लेनिट मान गया। अब फ्रेंड्स, किताब के आखिरी भाग में इन पांचों कहानियों और किरदारों से जुड़ी चिट्ठियां हैं। शुरुआत कार्ल के नाम की चिट्ठी से होती है। चिट्ठी पर लिखे पते पर कार्ल नहीं मिलता है, उसकी मौत हो चुकी थी। तो एरन, जिसने ये चिट्ठी लिखी, उसे ही ये लौटाने की सोचता है। वो था लेनिट, जो कि अब एक कैफे चलाता था, जहां सभी को अपनी कला दिखाने का मौका मिलता था। कैफे का नाम था शेक्सपियर कैफे। एरन उससे मिलकर चिट्ठी के बारे में बताता है। लेनेट उसे कहता है कि 20 साल पहले उसने ये चिट्ठी कार्ल को लिखी थी, ये बताने के लिए और शुक्रिया अदा करने के लिए कि कार्ल की वजह से ही वो सही राह चुन सका और आज वो इस मुकाम तक पहुंच गया है। लेनेट ने आगे बताया कि जब कई वर्षों तक उसकी चिट्ठी का जवाब नहीं आया तो वो कार्ल से मिलने भी गया, पर कार्ल अपनी याददाश्त खो चुका था। उसकी तबीयत भी काफी खराब थी, पर तो भी लेनेट को संतोष था कि उसने उस चिट्ठी में सब कुछ लिख दिया था जिसे कार्ल ने जरूर पढ़ा होगा। पर जब एरन लेनेट को वो चिट्ठी देता है तो उसका दिल टूट जाता है कि वो कार्ल को बता नहीं पाया कि उसने कैसे उसकी जिंदगी बदल दी।
दूसरी चिट्ठी सैमुअल के लिए थी मेंटल असाइलम के एड्रेस पर। एरन वहां पहुंचता है। रास्ते में उसे ये विचार आता है कि वो ये 20 साल बाद चिट्ठियां लोगों तक पहुंचाने का विचार त्याग दे, क्योंकि ये काफी मुश्किल काम था उसके लिए। पर फिर उसे अपनी पत्नी सारा की मां की जब मौत की घटना याद आती है तो वो अपना इरादा बदल देता है। अपनी मां की मौत के बाद सारा टूट चुकी थी और तभी उसके पिता की एक चिट्ठी उसकी जिंदगी में आशा की किरण बनकर आती है। सारा उस घटना के बाद मानसिक रूप से काफी सशक्त हो जाती है। एरन वर्तमान में लौटता है। असाइलम में उसे पता पड़ता है कि सैमुअल वहां से जा चुका है और अब अपनी बची हुई सजा काट रहा है। एरन उससे मिला और उसने उसके लिए वो चिट्ठी पढ़ी, उसे सारा घटनाक्रम बताते हुए। चिट्ठी सैमुअल के ससुर ने लिखी थी, अपना गुनाह कबूल करते हुए कि उन्होंने ही झूठ के दम पर सैमुअल को एलिजाबेथ का हत्यारा ठहरा दिया था। ये चिट्ठी उन्होंने अपने आखिरी दिनों में लिखी थी। वो पूरी तरह से लकवाग्रस्त थे और अपने आखिरी समय में सैमुअल से माफी मांगना चाहते थे। सैमुअल ने चिट्ठी सुनकर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, बस वो उठा और धीरे-धीरे चलने लगा। गेट तक पहुंचकर उसने एरन का शुक्रिया अदा किया और दरवाजे पर ही गिर पड़ा। तीसरी चिट्ठी सैली के लिए थी, जो कि नोरान ने लिखी थी। एरन जब पते पर पहुंचता है तो सैली के पिता उसे कब्रिस्तान चलने को कहते हैं, क्योंकि सैली की बहुत समय पहले मृत्यु हो चुकी थी। एरन के लिए ये चिट्ठियां बांटना बहुत ज्यादा कष्टप्रद हो रहा था, क्योंकि वो बस दुख ही बांट रहा था। एरन को अपने पिता की बहुत याद आती है। वो सोचता है कि अगर उन्हें पता चला कि एरन चिट्ठियां बांटना भूल गया था, तब भी क्या वो उस पर इतना ही गर्व करेंगे। वो लोग कब्रिस्तान पहुंचते हैं। सैली की कब्र के पत्थर पर लिखा था, your dad is sorry. Aaron वो चिट्ठी पढ़ता है। चिट्ठी नोरान ने लिखी थी सैली के लिए, जिसमें उसने सैली को उस वहशी टीचर के सामने धकेलने की जिम्मेदारी ली थी और सैली को इतना प्यारा और भोला ना रहने का आग्रह किया था। सैली ने नोरान को असीमित प्यार दिया था और नोरान ने उसे धोखा। पत्र पढ़कर एरन के आंसू आ गए। उसमें अब और हिम्मत नहीं बची थी और चिट्ठियां बांटने की। अगली चिट्ठी एमिलिया के लिए थी, जो कि अब काफी कॉन्फिडेंट थी अपने चेहरे को लेकर। पहले तो एरन डर गया, पर एमिलिया की आत्मीयता ने उसे पिघला दिया। चिट्ठी ईथन ने लिखी थी, एमिलिया का वो क्लासमेट जिसे खुद एमिलिया भी पसंद करती थी। ईथन ने अपनी सभी हरकतों के लिए माफी मांगते हुए एमिलिया को प्रपोज किया था और अगर उसे मंजूर हो तो उसे अपने नए पते पर किसी भी रविवार को आने के लिए लिखा था। उसने लिखा था कि उसके गेट पर उसे एक लैंप जलता दिखेगा और वो सीधा अंदर चली आए। वो उसका इंतजार करेगा।
पढ़कर अमीलिया रोने लगी। उसने एरन पर गुस्सा नहीं किया। रविवार की दोपहर एमिलिया उस पते पर पहुँची, बीस साल बाद ईथन से मिलने की आस में। एमिलिया सारी रात सो नहीं पाई थी। वो ये जानकर बहुत खुश थी कि ईथन भी उसे चाहता था। पूरा समय वो सोचती रही कि ईथन ने तो अब तक शादी कर ही ली होगी, पर मन का एक कोना ये आस कर रहा था कि काश वो अब तक इंतजार कर रहा हो। और ईथन वाकई उसका आज तक इंतजार कर रहा था। अगली चिट्ठी केथी के नाम थी। एरन उस पते पर पहुँचा। केथी छह साल पहले गुजर चुकी थी। एरन ने कारा को वो चिट्ठी दी। किसी निकोलस ने कैथी के नाम लिखी थी वो चिट्ठी, जिसमें लिखा था कि एक पर्वतारोहण के दौरान उसे एक बैग मिला था जो कि एडम का था। निकोलस ने चिट्ठी में अपना पता दिया था कि वो बैग लेने के लिए आ जाए और साथ में उसने एडम की डायरी भेजी थी। कारा भाव शून्य हो गई ये पढ़कर। वो रोने लगी और एरन पर बहुत नाराज हुई। वो बोली कि सात सालों तक उसने अपनी मां को पिता की तरफ से झूठी चिट्ठियाँ लिखी ताकि उनकी आस बनी रहे। इस दर्द से उसे इसलिए गुजरना पड़ा क्योंकि एरन चिट्ठी डालना भूल गया। एरन ये दर्द समझता था क्योंकि उसकी पत्नी सारा भी अपने पिता के पत्र के इंतजार में रहती थी। कारा वो पत्र पढ़कर बेहोश हो गई। एरन के पास कुल नौ पत्र थे जो कि 20 साल पहले डिलीवर होने से रह गए थे। उसे दो हफ्ते 140 मील और अदम्य साहस लगा इन चिट्ठियों को सही हकदारों तक पहुँचाने में। कुछ ने उसका शुक्रिया अदा किया और कुछ ने उस पर केस ही कर दिया। उसे पांच साल की सजा हुई जो कि चार साल में खत्म हो गई उसके अच्छे व्यवहार के कारण। जो पाँच मुख्य लोग वो पत्र प्राप्त करने वाले थे, कार्ल, सैमुअल, कैथी, एमिलिया और सैली, उनकी कहानी यहाँ बताई गई है क्योंकि ये चिट्ठियाँ इन लोगों की जिंदगियों में काफी महत्व रखती थी। ऐसे ही सात साल गुजर गए। एरन और सारा ने रियान को गोद ले लिया। सारा एक बुक स्टोर चलाती थी और बच्चों को कहानियाँ पढ़कर सुनाती थी। बुक स्टोर का नाम उन्होंने सैली बुक्स रखा था। एरन ने सैली की एक बड़ी सी पोर्ट्रेट पेंट की थी जिसे उन्होंने बुक स्टोर में लगाया था। कारा इनसे मिलने कभी कभार आ जाती थी। उसका भी एक बुक स्टोर था। वो और सारा घंटों बातें करते थे। ईथन और अमीलिया शादी कर लेते हैं। सैमुअल जेल से छूटने के बाद अपने ससुर का पूरा बिजनेस संभालने लगा था। उसने एलिजाबेथ के नाम पर कई स्कूल्स और हॉस्पिटल्स खोले। शहर का काफी बड़ा बिजनेसमैन और दानी बन गया था वो। इसी सूचना के साथ किताब समाप्त होती है।